अगर सोते से उठुकर रोए हैं शपीर बचपनों में तो आखावियो हजुरते जिबुरील ने जुला जुलाया है अगर से उठुकर रोए हैं शपीर जिबुरी जुलाया है अगर से उठुकर रोए हैं शपीर जिबुरी जुलाया है अगर से उठुकर रोए हैं शपीर जिबुरी जुलाया है हक्ताना को बड़ी मर्गूप है हक्ताना को बड़ी मर्गूप है अज्मते शफीर आतिफ खूब है हक्ताना को बड़ी मर्गूप है यहां से पहला बंतिश करा हूँ मुला जखरें वाह क्या ही खूब है शाने हुसेंद अज्मतों से पुरहिदा माने हुसेंद उनके पाकी का है बुर्वा में बयाँ ए खुदा ए पाकून पर महरवा मुस्तफा का प्यार हर हर आन है प्यार नाना की नवासा जान है हजरते शेरे खुदा का है करार देखते हैं प्यार से वो बार बार फात्मा जहरा के नूरे एन है और बड़े भाई हसन का चैन है वाकया सुनिये जरा शपीर का फात्मा के लाल की तोखीर का दोस्तो ये बात है उस वक्त की आपकी छे माह की जब उमर थी प्यार से जूला जूला ती फात्मा इस तरह उनको सुला ती फात्मा एक दिन जूला जूला ती थी उन्हें हो गया वक्ते जूहर भी तने में आपने उनको सुलाया जल्द तर और वुजू करके चली पढ़ने जूहर फिर नमाजे जूहर वो पढ़ने लगी उन पे रब की रह्मते जड़ने लगी इस नहां पढ़ने लगी सहरा नमाज इस नहां पढ़ने लगी नहरा नमाज इस नहां पढ़ने लगी सहरा नमाज वो गई वो खुद से बेखुद पेन यार इस नहां पढ़ने लगी सहरा नमाज इस नहां पढ़ने लगी नहरा नमाज इस नहां पढ़ने लगी सहरा नमाज जो गई वो खुदी से बेखुद पेन यार वो गई वो खुदी से बेखुद पेन यार वो गई वो खुदी से बेखुद पेन यार जो मिनो जनाब फात्मा ने हुसैन को लोरियां देकर जूले में सुला दिया और आप नमाज में मश्मूल हो जाती हैं इदर हुसैन जूले में चीख मार मार कर जारो खतार रो रहे हैं मौमिनों और रोने का सबब क्या है हुसैन का समार करें वाश्क बरसाता है तनहा है हुसैन जाओ तुम जूला जूलाने के दिये जाओ तुम जूला जूलाने के लिए इबन हैदर को सुलाने के लिए इबन हैदर को सुलाने के लिए इबन हैदर को सुलाने के लिए जाओ तुम जूला जूलाने के लिए जाओ तुम जूला जूलाने के लिए जाओ तुम जूला जूलाने के लिए इबन हैदर को सुलाने के लिए इबन हैदर को सुलाने के लिए जूलाने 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 के लिए लेकर आए हैं कहते हैं आई हुसें इसको सूगे आई हुसें ये जन्नत के मेवे हैं इसको तनावल फरमाएं हुसें किस तरह से नोरियां दे रहे हैं समात करें तुम तो जो मांखोगे वह चीज आएगी तुम तो जो माँखों के वो थीरा आएगी तुम तो जो माँखों के वो चीज आएगी मुस्कुरा जाओ पगरबने अधी तुम्त जो रंगों के वे चीना आएगी तो चो माखों के वो जीजा आएगी मुस्कुरा जाओ मगर मुझे अली मुस्कुरा जाओ मगर दे अली मुस्कुरा जाओ मगर दे अली गुभनो जिबरील लोड़िया दे रहे जिब्लील एरे हैं ऐ हुसेन तुम तो जो मांगो के वो चीज आएगी मुस्कुरा जाओ बगर इबने अली हुसेन इबने अली का रूना कम नहीं होता है जिब्लील हैरत में है आगे क्या होता है समात करें मुस्की दिए इसना से बहन जाएंगे हुसेंड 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 कुछ तो बोले इसना से बहन जाएंगे इसना से बहन जाएंगे हुसेंड इसना से बहन जाएंगे हुसेंड अपने रोने का सबब तो बता किस बात का रोना है हुसेन कहते हैं ऐए मेरे मौला ऐए मेरे अल्ला मेरे नाना जईफो ना तबा हो गए है मेरे नाना बहुत कमजोर है मेरे नाना तुझसे रात रात भर गिर्यों जारी करते है या रभी हवली उम्मती, ए मेरे मौला, मेरे नाना, तुझसे गिल-गिला कर नात राद भर दुआईं करते हैं, ए रभ मेरी उम्मत को ब्ष दे, ए मेरे मौला, जब तक तू मेरे नाना की उम्मत को नहीं बख्षेगा, मैं मैं इसी तरह से अजारो कतार रोता ही रहूंगा एक वो है छे माँ के हैं नाना की उम्मत के लिए अल्ला ताला से जिद कर रहे हैं ऐ रब अलामीन जब तक तू मेरे नाना की उम्मत को नहीं बखशेगा मैं इसी तरह से दारो कतार रोता ही रहूंगा और एक हम है हुसेन के नाना के उम्मती जो फजर के बख़ग जम्मवजिन सदा लगाता है अस्सलात खेर उम्मिन अन्नौ सोने से बेहतर नमाज हम हुसेन के नाना के उम्मती अपने बिस्तरों पर पड़े-पड़े सोते रहते हैं और एक वो है जो नाना की उम्मत के लिए रो रहे हैं एक हम उम्मती हैं हुसेन के नाना की आँखों को ठंड़क भी नहीं पहुचा सकते हम हुसेन के नाना की आँखों को ठंड़क भी नहीं पहुचा सकते हुदूर्ण ने फरमाया है ऐ लोगो ऐ मेरे उम्मतियो ये नमास मेरी आँखों की ठंड़क है अल्ला ताला फरमाता है हुसें चुपजा चुपजा हुसें मैं तेरे नाना की उम्मत को बख्ष दूँगा लेकिन हुसें तुझको आगे चलकर अपने नाना की उम्मत के लिए ये हिदायत करना होगा कि वो बुरे कामों से परेज करें जुआ, शराब, अयाशी, मकारी, जिनाकारी, सूध खोरी, जूग, फरेव, मकारी इन सब पुरी बातों से बचें और पांच वक्त की नमाज को काहिम रखें आए हुसें देख लेना सबसे पहले मैंदाने हश्र में मैं तेरे नाना की उम्मक को बख्षूंगा सुभालिल्ला सुभालिल्ला और मुमिनों अल्द ताला ये भी फरमाता है आए हुसें तू ऐसी उम्मक के लिए रोता है के मैदाने कर्बला में तेरे अली अस्गर की गर्दन पर तीर मारेगी यही उम्मत तू ऐसी उम्मत के लिए रोता है हुसें तेरे अली अक्पर की चाफी पर बर्चीना मारेगी यही उम्मत तू ऐसी उम्मत के लिए रोता है हुसें तेरे भाई अब पास के बासु खलम कर देगी यही उम्मत हुसैन कहते हैं ऐए मेरे मौला मेरा अलिय अक्वर शहीद हो जाए मुझे कोई गम नहोगा मेरे भाई अब पास के पासु कलम हो जाए मुझे कोई गम नहोगा मेरी लाश पर घोड़े दोड़ाए जाए मुझे कोई गम नहोगा जब जब तक तू मेरे नैना की उमत को नहीं मैं ऐसी तरह से जारो कंतार रोता है और मुमिनों ये हुसैन का हुसैन की नवादिश ये तो हुसैन ने अपने पूले घर की कुर्बानी दे कर अपने बच्चे-बच्चे की कुर्बानी दे कर आज दीने इसलाम को दुबारा से जिन्दा कर दिया यजीद ने इसलाम को खत्र कर दिया था ये हुसैन की महरबानी हुसैन की इनायत हुसैन की नवादिश जो हुसैन ने अपने सर की कुर्बानी दे कर आज इस इसलाम को दुबारा से जिन्दा कर दिया आखली बंपेश का राम मुलाजा करें खुब है शबीर का है ये दादा आय दे पत्हीर का मेरे दादा आय दे पत्हीर का है ये दादा आय दे पत्हीर का रुदमात खुब है शबीर का रुद्मात वुमे शबीर का है रुद्मात वुमे शबीर का है ये दावा आयत लखीर का है रुद्मात वुमे शबीर का है रुद्मात वुमे शबीर का